जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त poonam और एक बार फिर से स्वागत करती हूं आप लोगों का अपने चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले कि अगर आप अपना career as a home tutor start करना चाहते हैं या फिर इस काम को आप पार्ट टाइम भी करना चाहते हैं, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हैं, स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं और कुछ पॉकेट मनी अर्न करने के लिए भी अगर आप home tuition में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आपको किन विशेष बातों का ध्यान रखने की ज़रूरत है। अदरवाइज कहते हैं कि काम तो सब कर लेते हैं पर नाम जो है वो कुछ चुनिंदा लोगों के हाथ ही आता है। तो जब आपने डिसाइड कर लिया है कि आपको इस प्रोफेशन में कूदना है तो कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। पहली चीज़ बच्चों के दिमाग में आता है कि सामने वाला बंदा हमें अप्रोच कर रहा है कि हमारे बच्चों को पढ़ा दोगे, तो आप एकदम इतने ज़्यादा उत्साह से भर जाते कि हाँ हाँ हाँ, मतलब मैं तो मरा जा रहा था पढ़ाने के लिए, मैं ही आपके बच्चों को पढ़ा दूंगा और फीस भी आप डिसाइड कर लो। मतलब आप चाहे किसी भी स्टैंडर्ड में हो, बट जब आप किसी अर्निंग वाले प्रोफेशन की तरफ जाने का रुझान करते हैं तो ऐसे में आपको प्रोफेशनल होने की ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ जाती है। अननेसेसरी पेरेंट्स से टॉक करना, उनसे बेफिजूल की चीज़ें डिस्कस करना, ये चीज़ें जो है आपके प्रोफेशनलिज्म को ख़त्म कर देंगी और आपके और पेरेंट्स के बीच में एक एटिकेट्स का जो गैप होता है वो गैप कम होना शुरू हो जाएगा और वो आपको फॉर ग्रांटेड लेना शुरू कर देंगे। तो आप जब घर जाएंगे, उनके बच्चों को वहाँ पर पढ़ाएंगे, तो इस चीज़ में जो कुछ गाइडलाइंस होती है, जो बेसिक नॉर्म्स होते हैं कि आप लोग बीच में नहीं आएंगे जब मैं पढ़ा रहा हूँ उस टाइम पर आप लोग बार बार इंटरप्ट नहीं करोगे, मुझे प्रॉपर एक स्पेस चाहिए जहाँ पे बच्चे को कोई डिस्टर्बेंस ना हो, कोई डिस्ट्रक्शन जो है वो आसपास नहीं आए। अगर छोटे बच्चे हैं तो उस टेन्योर में जब मैं पढ़ा रहा हूँ सिक्सटी मिनट्स या पढ़ा रही हूँ तो बाकी बच्चे जो है वो आसपास ना आए। तो ये गाइडलाइंस आपके प्रोफेशनलिज्म की तरफ आपको ले जाएंगे और पेरेंट्स को भी समझ में आएगा कि जो सामने वाला बंदा है ये अपने काम के प्रति कितना ज़्यादा मतलब सहज है। साथ ही साथ ऐसा नहीं है रैंडम उठ के आज आप साढ़े चार बजे पढ़ा रहे हो शाम को, कल आप बारह बजे पढ़ा रहे हो, अगले दिन साढ़े पाँच बजे पढ़ा रहे हो, क्योंकि ये चीज़ें एज ए टीचर भी मैं आपको गाइड करूंगी कि बच्चे से परेशान हो जाते हैं, बच्चों की जो कंसंट्रेशन पावर है उनका भी अपना टाइम टेबल होता है। यार छोटे हैं तो उसका मतलब ये थोड़ा ना जब चाहे तब उन्हें लतेड़ लो, नहीं, पेरेंट्स भी कह देंगे कि हाँ भाई टीचर आ रहा है तो अब तुम पढ़ने बैठ जाओ, ऐसा नहीं है। बच्चों का भी अपना माइंड मेकअप होता है कि उनका टीवी देखने का टाइम है, ये उनका खेलने का टाइम है, मस्ती करने का, सोने का, व्हाटएवर, उनकी भी अपनी लाइफ होती है और हम टीचर्स को ही इसे समझना चाहिए। तो आप अपने टाइम में बहुत ज़्यादा वेरिएशंस और फ्लक्चुएशंस ना रखें। ये चीज़ भी पेरेंट्स के ऊपर बैड इंप्रेशन डालती है। ऑब्जर्व करेंगे आपकी इस हैबिट को एक महीने दो महीने और फिर उसके बाद आपको टाटा बाय बाय कह देंगे कि भाई हमें कोई जो दूसरा टीचर है वो मिल जाएगा।
तो इसके लिए आपको
आपको पंचुअल रहने की ज़रूरत है। अगर आपने साढ़े पाँच का टाइम दिया है तो आप उससे पाँच मिनट पहले ही मतलब जाके बैठ जाइए, जिससे कि आप जो प्रॉपर आपकी एक लेसन प्लानिंग होती है, एक प्री प्लानिंग होती है, उसकी अच्छे से तैयारी कर सकें और एग्जैक्ट टाइम जब से आपकी क्लास शुरू होती है और जिस टाइम तक एंड होती है, बीच में उसमें कोई इंटरप्शन ना हो, तो आपको एक प्रॉपर पंचुअलिटी की ज़रूरत है। साथ ही साथ आप अगर कोई भी चेंजेस ला रहे हैं, आपके दिमाग में बच्चों के बेनिफिट के लिए कुछ थॉट्स चल रहे हैं कि अगर मैं ऐसा करूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो उसको ज़रूर आप पेरेंट्स के नोटिस में डाल दें। साथ ही साथ पेरेंट्स के साथ एक हेल्दी डिस्कशन ज़रूर कर लें, क्योंकि आप घर जा रहे हैं, वहाँ पे पेरेंट्स होते हैं। हर दिन बहुत लंबा डिस्कशन मैंने बताया कि आपके प्रोफेशनलिज्म को ख़राब करेगा, आपका काम है पढ़ाना और उसके बाद अपना वहाँ से वापस लौट जाना। बट अगर आप कुछ भी नया इम्प्लीमेंट करने के बारे में प्लान कर रहे हैं तो उसके बारे में पेरेंट्स से ज़रूर डिस्कस करें, वो शायद आपकी जो सलाह है उसे और बेहतर बना देंगे। साथ ही साथ उन्हें पता होगा कि आप उनके बच्चों के लिए कितने एफर्ट्स कर रहे हैं। अपने जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें ओवरबर्डन मत करिए कि एक ही दिन में आप उसे सारे सब्जेक्ट्स पढ़ा देंगे या फिर सिर्फ आप स्कूल का homework करा रहे हैं। आप ही स्कूल की तरह प्रॉपर एक टाइम टेबल लेके चलिए। पर्टिकुलर जो सब्जेक्ट स्लॉट्स हैं उन्हें आप कैटेगराइज कर लीजिए। अगर आप बड़ी क्लास को पढ़ाते हैं कोई इशू ही नहीं है, आप सिंगल सब्जेक्ट है, बट उसके टॉपिक वाइज रख दीजिए कि भाई वेनसडे को मैं टेस्ट लूंगा तो ये टेस्ट फिक्स है कि वेनसडे को आप टेस्ट लेंगे ही लेंगे। अगर हम सैटरडे को रिवीजन करेंगे तो फिक्स होना चाहिए सैटरडे को आप रिवीजन ही कराएंगे, यानी आपका एक टाइम टेबल होना ज़रूरी है। छोटे बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो वहाँ पर आपको सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाने होते हैं, तो एक ही दिन में सारे सब्जेक्ट्स जो है बच्चा मतलब ऊब जाता है, थोड़ा फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है। तो सब्जेक्ट्स को आप डिवाइड कर दीजिए after school homework. School homework ज़रूर डिस्कस करें और उसके बाद अपने जो सब्जेक्ट्स हैं उनको आप लोग कैटेगराइज कर लें। अगर आप छोटे बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो विशेष तौर पर ध्यान रखें कि आप कॉपी में लिखकर homework ज़रूर दें, क्योंकि बच्चे जो चाहे हमारे परिषदीय विद्यालय के सरकारी स्कूल के बच्चे हों, आ, काम दे दो, ये उनकी बेसिक टैगलाइन होती है, मैम काम दे दो। यानी उनको आप कितना भी ओरली कह लीजिए कि आप ये करके ले आना बेटा, ये आपको याद करके आना है, जब तक आप कॉपी में रेड पेन से लिख के नहीं देंगे, this is your homework for the next day, जब तक वो काम दे दो वाला जो फिनोमिना है उनको समझ में नहीं आता। It means कि आपको homework जरूर देना है और इससे रिटर्न में homework देने से पेरेंट्स पे भी एक हो जाता है कि देखिए हमने ये काम दिया और कितना कर रहा है कितना नहीं कर रहा, वो परफॉर्मेंस ट्रैक रिपोर्ट जो है आप पेरेंट्स के साथ शेयर कर सकते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है अगर इस प्रोफेशन में आप लोग आना चाह रहे हैं। इसके ऊपर मैंने प्रॉपर जो है प्लेलिस्ट बना रखी है जहाँ पर नॉर्मल स्कूल टीचर्स हों, चाहे आप क्लास टीचर हों, चाहे फिजिकल एजुकेशन टीचर्स हों, home tutor हों या ट्यूशन टीचर हो, नॉर्मल कोचिंग सेंटर में पढ़ाते हैं, आपको किन किन बातों का ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, किस तरीके से हैंडल करना होता है सारी चीज़ों को। अगर इसके अलावा भी आपके कोई सुझाव या फिर कोई समस्याएं हैं तो वो आप लोग मेरे लिए कमेंट सेक्शन में छोड़ देना। बेहद मुझे उन्हें पढ़कर उनके रिप्लाई करने में बहुत मज़ा आता है। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए एक्सट्रीम हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को अब तक शायद लाइक कर चुके होंगे। और एक जेंटल रिमाइंडर कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, do subscribe this channel and press the notification bell, क्योंकि तभी आपको मेरी सारी लेटेस्ट वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिलेगी।
जय हिंद, जय भारत दोस्तों।
अगर आप भी बनना चाहते हैं ऑनलाइन ट्यूटर या टीचर तो आज की डेट में सबसे सेफ और ऐसा बेहतरीन प्लेटफॉर्म जो लाखों टीचर्स को अपॉर्चुनिटी दे रहा है अपने प्लेटफॉर्म पर आकर काम करने की और घर बैठे ऑनलाइन अर्न करने की। तो ऐसा बेहतरीन टीचर ऐप मैं कह सकती हूँ Filo Tutor App, जहां पर स्टूडेंट्स के डाउट टीचर्स विद इन 15 सेकंड्स में सॉल्व कर लेते हैं जब वो अपनी क्वेश्चन की फोटो खींच के भेजते हैं या अपने डाउट को लिखकर उनसे पूछते हैं। तो ऐसे टीचर अगर आप बनना चाहते हैं जहां पर आपको किसी भी सब्जेक्ट की नॉलेज है तो आप Filo ऐप पर एज अ ट्यूटर रजिस्टर कर सकते हैं। इसके कंप्लीट प्रोसेस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, किस तरीके से आपको प्रोफाइल क्रिएट करनी है, कैसे रजिस्टर करना है, उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूं। साथ ही साथ इस ऐप पर डायरेक्ट आप अपनी प्रोफाइल क्रिएट करना चाहते हैं तो ऐप का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूं। तो एज अ टीचर आप लोगों के सामने बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है घर बैठे पार्ट टाइम फुल टाइम काम करने की और अर्न करने की। तो अभी के अभी जाइए और Filo Tutor App को डाउनलोड करिए। Thank you so much for coming to my channel.